प्यारे बच्चों, आज आपको आपके दो दोस्तों से मिलवाने लेकर आए हैं हम। ध्यान से देखिए। हम्म कछुआ और खरगोश। कहानी तो आपने कई बार सुनी है। आज इस कहानी को हम कविता के रूप में सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ध्यान से सुनिएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। एक घमंडी था खरगोश, एक घमंडी था खरगोश, आ घमंड में खोया जोश। कछुआ मुझसे कर ले होड़, कछुआ मुझसे कर ले होड़, देखें कौन जीतेगा दौड़। भाई दौड़ शुरू हुई। कछुआ बोला बने न बात, तेरा मेरा कहाँ है साथ। फिर भी नहीं माना खरगोश, कछुओं को फिर आया जोश, कछुए को फिर आया जोश। बहुत तेज खरगोश भागा, बहुत तेज खरगोश भागा, कछुआ उसके पीछे भागा। बहुत तेज खरगोश भागा, कछुआ उसके पीछे भागा। खरगोश सोचा आराम करूँ, खरगोश सोचा आराम करूँ, छाया में कहीं विश्राम करूँ। समय नींद में बीत गया, समय नींद में बीत गया, कछुआ दौड़ जीत गया, भाई कछुआ दौड़ जीत गया, कछुआ दौड़ जीत गया, भाई कछुआ दौड़ जीत गया। तो बच्चों, जो बिना रुके मेहनत से बिना डरे अपना काम करता है, वो अपने मंजिल तक, अपने लक्ष्य तक जरूर पहुंचता है। तो कछुआ धीरे धीरे चलता रहा और जीत गया। और खरगोश को लगा कि कछुआ तो मुझे कभी हरा नहीं सकता है, तो वो सो गया और अपने लक्ष्य को उसने खो दिया। तो आपको धीरे धीरे कोई कार्य करना है, लेकिन लगातार मेहनत से करते रहना है। बाकी कछुआ और खरगोश दोनों अच्छे दोस्त हैं और आप भी सबसे अच्छी दोस्ती बना के रखिए। फिर मिलते हैं एक नई प्यारी सी कहानी के साथ।